मध्य प्रदेश के धार जिले के विधायक पांची लाल मेडा ने नालचा विकासखंड का दोरा किया और कागदी पुरा पहुँचकर भंडारे में शामिल हुए साथ ही माता जी के विसरजन चल समारों में शामिल होकर गर्भा मंडलों के साथ जमकर गर्भा किया विधायक ने जीरा पुरा पहुँच कर चोसर जोगनी माता मंदिर में महा आर्ती की इस दोरान लोगों ने जगह जगह विधायक का स्वागत किया विधायक मेडा कागदी पुरा पहुचे जहां दो अलग अलग गर्भा मंडलों द्वारा नवरातरी के समापन अउसर पर पूर्णा होती के बाद आयोजिक भंडारे में शामिल हुए महा महा प्रसादी ग्रहन की इसके पशात कागदी पुरा से जीरापूर चोसट योगिनी मंदीर तक माता जी का विसरजन चल समारो निकाला गया जिसमें विधायक शामिल हुए जीरापूर में चोसट योगिनी माता जी को चुनरी चड़ा कर पूजा अर्चना की साथ ही महा आरती में भी शामिल हुए विधायक मेडा ने कहा कि जीरापूरा माता मंदीर एक चमतक इस्तान है और शरधालों की आस्था का केंद्र है यहाँ पर शरधालों की सुविधा बढ़ाये जाने को लेकर जल्द ही एक कार्य योजना बना कर भेजे जाएगी मंदिर कमेटी और शेत्र के लोगों के साथ बेट कर शेत्र के विकास के लिए चर्चा करने के बाद भोपाल में यहां के लिए राशी स्विक्रत कराने के प्रयास करेंगे नालचा से विनित यादव की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें